नमस्कार दोस्तों चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है आज किस वीडियो में आपको एडसेंस या यूटूब के एक नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ जो देखिया अभी आज रात को ही ये मैसेज आया है जितने भी यूटूबर हैं जितने भी क्रियेटर हैं सभी के एमेल पर ये मैसेज आ गया है important sign up for paperless tax documents by December 31 2021 मतलब paperless tax document को 31 December से पहले submit करना है ये सभी के लिए ज़रूरी है और इस पकार देखिए ये मुझे भी email आया है तो paperless tax documents को कैसे submit करना है वो आज किस वीडियो मैं बताने वाला हूँ उसके बाद दोस्तों थोड़ा नीचे देखिए यहाँ पर नीचे चलते हैं ये किस प्रकार से submit करना है वो यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है पूरा detail यहाँ इसको आप पढ़के भी आप submit कर सकते हैं बाकि मैं आगे बताने वाला को आपको यह किस प्रकार से submit करना है तो यह tax information के page में ही जा कि यह होगा देखिए यहाँ पर लिखा hi there sign up for your paperless tax documents in adsense by December 31 2021 access your tax documents online and help save trees in just a couple minutes means यह है कि adsense में जाके आपको 31 December से पहले paperless tax document पर sign up करना है submit करना है आपका जो भी document है tax का document है वो online आपको भेद दिया जाएगा पेड़ों की सुरच्छा के लिए क्योंकि जो भी document आपको post के द्वारा भेजा जाता था उसमें क्या होता था कि पेड़ों को नुक्सान होता था क्योंकि जो भी paper बनता है वो पेड़ों से बनता है तो उसमें पेड़ों का नुक्सान हो रहा है इसलिए tax document का जो भी आपका रहेगा वो email के द्वारा online आपको भीद दिया जाएगा तो उसके लिए आपको sign up करना है एडसेंस बजाके paperless tax document को submit करना है एकसेस देना है तो यह किस परकार से करना है दोस्तों वो आज किस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं और चलते हैं अपने mobile के screen में आपको दिखाते हैं कि कैसे और किस परकार से paperless tax document submit करेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं सबसे परहें दोस्तों अपने मुबाइल के जीमेल को ओपन करना है तो जैसे ही हम जीमेल पर टच करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा जीमेल एकाउंट ओपन हो गया है उसके बार कॉर्णर में देखिए यहाँ पर आपके चैनल का लोगो पर हुआ है, तो लोगो पे टूस कर देना है, उसके बाद देखें, यहां पर एकwelे एकप्षिन आपको मिल जाता है Manage your Google Account, तो Manage your Google Account पर टूस कर देना है wow तो यहां पर दोस्तों, जैसे हम यहां पर टच्च करेंगे, टच करने पद यहां पर देखिए कऱी सारे और देखिए कई सारे आप्चन स्कॉल करेंगे L precisamente क्या है, यहां पको एक आप्चन की मिल जाएगा दाटा और प्राइवेशिन आह पर टच WILL एक बाद दोस्तों थोड़ा scroll करके नीचे चलना है जैसे हम यहां देखिए नीचे चलेंगे थोड़ा और नीचे चलना है और यहां पर देखिए आपको एक option मिल जाएगा apps and services का उसके बाद इस apps and services के option पे टेस्ट कर देना है और थोड़ा process लेगा और नया page यहां पे open होगा उसके बाद दोस्तों google dashboard का page open हो गया है और यहां पे scroll करके थोड़ा नीचे चलना है और यहां पर देखिए essence का option दिया हुआ है और नीचे यहां setting option है उसके बाद दोस्तों setting option पे टेस्ट कर देना है उसके बाद देखिए दोस्तों google essence का page open हो गया है और इस पकार से आप google essence का page open कर सकते हैं और इसको आप direct भी open कर सकते हैं बहुत से लोग बोलते हैं कि google essence का page हम को open करना नहीं आता है तो इसलिए मैं सारा प्रोसेस एक दिम स्टार्टिंग से बता रहा हूं उसके बाद दोस्तों देखिए left side corner में three line बना हुआ है तो three line पे touch कर देना है three line पे touch करती है यहां पे आपको एक option मिल जाएगा payments का उसके बाद payments का option पे कर देना है कि यहां पे देखिए payments इंफो का option है तो उसके बाद payments infolan पर touch कर देना है अज़े यहां पर नए page open हो रहा है उसके Dann कि अधिन सबसे 라स्ट में यहां पर एक option है manage setting का तो दोस्तों उसके बाद manage setting का option पर टच कर देना है और देखिए process हो रहा है तो देखिए यहाँ पर text information का फार्म पुरा open हो गया है उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर United state tax info का option दिया हुआ है साथ में यहाँ पर pencil का निसान बना हुआ है तो pencil के निसान पर टच कर देना है यह सब कुछ करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको फिर एक option मिल जाएगा blue color में manage tax info का तो उसके बाद manage tax info पर टच कर देना है उसके बाद एक नया page load होगा तो थोड़ा wait कर लेते हैं देखिए यह page open हो गया है उसके बाद यहाँ पर एक option आपको मिल जाएगा manage delivery preference का तो उसके बाद manage delivery preference पर टच कर देना है दोस्तों उसके बाद यहाँ पर एक pop-up के रूप में message आएगा US tax document delivery का जो paperless delivery agreement है वह यहाँ पर open हो गया है जो भी essence के तरफ से जो भी message होता था वह paper के दौरा हमारे घर पर आता था लेकिन अभी paperless करने के लिए यह agreement यहाँ हमसे कराया जा रहा है जितने भी नए यूटूबर है यह पुराने यूटूबर है जितने भी लोग है जो वीडियो बनाते हैं जो यूटूब पे जिनका चैनल है उनको यह 31 दिसंबर से पहले करना बहुत ही ज़रूरी है तो इसलिए अभी तक अगर आपने नहीं किया है तो इसको पक्का कर लिए पेरलेसड़रम एग्रिमेंट प के हां अगरूरे जो पिलेव nhấtDENा हिए उसको एक्सेक्ट करना तो देखे इसके लिए यहां पे एक box बना हुआ है और यहाँ पर box बना हुआ है उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आई accept the paperless delivery agreement अगर आप इस paperless delivery agreement को accept करते हैं तो यहाँ पर टिक कर देना है तो चलिए यह agreement हमको accept है तो इस पर हम touch कर देते हैं तो देखिए जैसे यहां पर टेश करेंगे तो इस पकार जहां पर राइट करने इसान लग जाएगा और अगर आप पोश्ट के द्वारा भी अगर मगाना चाहते हैं तो इस पर भी टिक कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों जो यह एक्रिमेंट हो रहा है वह पेपेर लिस्क लिए हो रहा है तो इसलिए यहां पर हमको गों सब्कूनिज करना पड़ेगा देखी यह यहाँ पे टुच हो गया 5 उसके बाद देखें यहाँ l लिखा हुआ अपडे डियरी प्रेफेरेंस तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पे टुच करेंगे तो यहाँ इसे हम यहाँ पिटुच रेंगे तो हमारा यह एकसेट वाला जो पीज है यह अंपर हो जातीफ तो option यहाँ पर add हो गया है find digital tax reporting documents online only no paper post means आपका जो भी digital tax reporting का document रहेगा वो online आपको email द्वारा भेद दिया जाएगा और कोई भी paper post के द्वारा आपको नहीं भेजा जाएगा वो यहाँ पर submit हो गया है